यूपी के मुझफ़ा नगर जिले में बदमाश और पुलिस के बीश हुई मुटभेड में हिरासत में लिए गया बदमाश के पैर में कोली लगी वहीं दूसरी तरफ दो पुलिस कर्मी भी खायल हो गए दरसल थाना बुढ़ाना को तवाली छेतर में उस समय मुटभेड हुई जब हत्या में वांचित चल रहे बदमाश को आला कतल रिकवरी के लिए पुलिस मिंडकाली गाउं के जंगलों में लेकर पहुची इसी दोरान अचानक बदमाश ने सब इंस्पेक्टर की सरकारी पिश्चल शीन कर पुलिस पार्टी पर अंधादुन फायरिंग शुरू कर दी इस फायरिंग में पुलिस कर्मी खायल हो गया और साथी सब इंस्पेक्टर बाल बच गए पुलिस ने जवाबी कारवाई करते हुए लखनओ और मुजफ़न अगर से हत्या के मामले में वाच्चित चल रहे 75,000 के इनामी बदमाश को पैर में गोली मानने के बाद किरफतार कर लिया बदमाश के कपचे से पुलिस ने एक पिस्चल और दो कार दूस भी परामत किये हैं गायल बदमाश के खिलाफ लखनओ, मुजफ़न अगर और मेरत में हत्या लूट के लगभग दो दर्जन से अधिक मुकत में दर्च है पुलिस ने गायल बदमाश को उप्चार के लिए इस्पतार में भरती करा दिया है वहीं गंभीर हालत में सब इंस्पेक्टर राकेश शर्मा को डॉक्टरों ने मुजफ़न अगर जिलाची किसाले के लिए विफर कर दिया है मामले में विधिक कारवाई की जा रही है मुझफ़न अगर से जन्मतनी उसके लिए संजय कुमार की रिपोर्ट